नमस्कार, जय भीम साथियों। आज 25 फरवरी 2024 बसपा सुप्रीमो Mayawati और भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। सभी खबरों को हर रोज की तरह एक एक करके अंत तक जरूर देखें। अगर आप सच्चे अम्बेडकरवादी हैं तो कमेंट बॉक्स में जय भीम लिखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुजन समाज के इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें। अगली बड़ी खबर,
अगर आपकी पार्टी से चुनाव लड़ सकते हैं या अपनी पार्टी
अरे वो हमारे यहाँ है, हम देखेंगे क्या करना है या पार्टी से राय ले लेंगे क्या करना है।
चंद्रशेखर को सीट मिलेगी क्या?
नहीं, आप किस चैनल के हैं वो बता दो हमें।
मैं आज तक का हूँ और मैं।
तो आज।
तो सुना आपने कि किस तरीके से भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad को गठबंधन में लेने पर अखिलेश यादव का बयान आया है। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने स्पष्ट तौर पर कहा कि Chandrashekhar Azad को साथ लेना है या नहीं वो हम देख लेंगे, पार्टी से बात करके आगे डिसाइड करेंगे। यानी कि अब तक आपको बता दें कि Chandrashekhar Azad को गठबंधन में लेने पर अखिलेश यादव ने कोई भी फैसला नहीं लिया है और Chandrashekhar Azad इस समय अकेले ही चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं। उन्होंने यह भी कहा कि वो लगभग चौदह सीटों पर जो है उत्तर प्रदेश में अपने प्रत्याशी उतारेंगे। ये बात Chandrashekhar Azad के द्वारा बोली गई है। लेकिन जो अखिलेश यादव का बयान हमने आपको सुनवाया उसमें आप साफ देख सकते हैं कि अखिलेश यादव इस समय Chandrashekhar Azad को गठबंधन में लेने को लेकर कोई भी आपको बता दें कि फैसला नहीं किया है और वो साफ कह रहे हैं कि आगे हम भविष्य में सोच लेंगे 2024 के लोकसभा चुनाव में Chandrashekhar Azad को सीट देनी है या नहीं। ये बड़ी बात आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने पहली बार Chandrashekhar Azad से गठबंधन को लेकर जब मीडिया में पत्रकार ने पूछा तो उन्होंने यह बयान दिया। फिलहाल दोस्तों 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले बसपा सुप्रीमो Mayawati को लग सकता है बड़ा झटका।
अगली बड़ी खबर।
बीएसपी के 10 सांसद जा सकते हैं भाजपा में। जी हां मित्रों, आप सभी को पता होगा कि लगातार इस समय बहुजन समाज पार्टी के सांसद प्रधानमंत्री मोदी और कभी योगी से मुलाकात कर रहे हैं। कोई आपको बता दे कि कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हो रहे हैं। कुंवर दानिश अली जो इस समय आपको बता दें कि निष्कासित सांसद हैं बीएसपी के, वो राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का समर्थन कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ संगीता आजाद आपको बता दें कि भाजपा में जाने की तैयारी कर रही हैं, जो कि आपको बता दें कि बहुत जल्द ही बीजेपी में जा सकती हैं। इसके अलावा और भी कई सांसद हैं बीएसपी के जो बहुजन समाज पार्टी को छोड़कर 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भाजपा में जा सकते हैं। बताया सर्वे में जो मीडिया सर्वे निकलकर सामने आया है उसमें बताया जा रहा है कि बहन जी की पार्टी इस बार एक सीट भी उत्तर प्रदेश में नहीं जीत पाएगी।
अगली बड़ी खबर।
तो अभी अभी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है उत्तर प्रदेश के जिला बदायूं से, जहां पर दलित समाज के लोगों को यादव समाज के लोगों ने बारात निकालने पर जान से मारने और खून की नदियां बहाने की जानलेवा धमकी दी है। जी हां मित्रों, आपको बता दें कि पूरा मामला है उत्तर प्रदेश के जिला बदायूं के थाना सहसवान के ग्राम चंदेसी का, जहां पर आपको बता दें कि 3 मार्च और 6 मार्च को वाल्मीकि समाज की दो लड़कियों की बारात आनी है। इसी बीच घोड़ी बग्गी और बैंड बाजा के साथ बारात चढ़ाने पर जातिवादी सोच रखने वाले यादव समाज के लोगों के द्वारा खूनी गोली और आपको बता दें कि खून की नदियां बहाने की ऐलानिया आपको बता दें कि धमकी दी गई है। इस धमकी के बाद जानकारी मिलते ही वहां पर तुरंत भीम आर्मी बरेली मंडल और जिला बदायूं की टीम पीड़ित परिवार से मिलने उन्हीं के गांव चंदेसी पहुंची। जब आपको बता दें कि भीम आर्मी के लोगों ने बदायूं पुलिस से बात की और इस हो रही 3 मार्च और 6 मार्च को शादी में सुरक्षा देने के लिए कहा और बारात को पूरे गांव में बैंड बाजे और घोड़ी बग्घी के साथ शान से निकलवाने के लिए कहा और चेतावनी दी, अगर शासन प्रशासन ऐसा करने में सक्षम नहीं है तो भीम आर्मी की टीम डंके की नोक पर पूरी शान के साथ बारात निकालेगी। ध्यान रहे, जरा भी बारात में रुकावट की गई तो डीजीपी यूपी इसके जिम्मेदार होंगे। ये बात भी आपको बता दें कि भीम आर्मी द्वारा बोली गई है। तो यहाँ पर भीम आर्मी के लोगों ने भी यादव समाज के द्वारा दी गई चेतावनी को एक्सेप्ट करते हुए बड़ी चेतावनी और वार्निंग उन्होंने पुलिस प्रशासन को दी है कि हम जो दलित समाज की बेटियों की बारात आनी है उसको पूरे गांव में बड़े ही धूमधाम के साथ निकालेंगे और अगर इसमें कोई रुकावट आई तो इसकी जिम्मेदार खुद पुलिस प्रशासन ही होगा। बदायूं पुलिस का भी इसके बाद बयान निकलकर सामने आया है। बदायूं पुलिस का कहना है कि प्रकरण के संबंध में स्थानीय थाना पुलिस द्वारा दोनों पक्षों से वार्ता कर शांतिपूर्वक बारात निकालने हेतु निर्देशित किया गया है। शांति व्यवस्था के दृष्टिगत पर्याप्त पुलिस बल की ड्यूटी लगाकर बारात को सकुशल निकलवाया जाएगा। ये बात भी बदायूं पुलिस के द्वारा बोली गई। तो आप सोच सकते हैं कि इस देश में अभी भी कितना।